राजस्थान बीजेपी नेताओं में जारी खींचतान पोस्टर वॉर में तब्दील हो गई है और पूर्व सीएम वसुंधरा राजे के समर्थक बीजेपी विधायक कालीचरण सराफ के खिलाफ सेवा सदन के सामने पोस्टर लगा दिया गया और पोस्टर में कालीचरण सराफ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अशोभनीय टिप्पणी करने का आरोप लगाते हुए कार्रवाई की मांग की गई है। और रविवार को ये पोस्टर लगने के बाद चर्चा होने लगी तो इसे तुरंत हटा दिया गया और परिवहन भवन से थोड़ी दूरी पर कठपुतली नगर नाले के पास बने सेवा सदन में आरएसएस से जुड़े कई सहयोगियों संगठनों के ऑफिस है और सेवा सदन में आरएसएस के दिग्गज भी आते रहते हैं और सेवा सदन के सामने राजे समर्थक कालीचरण सराफ के खिलाफ पोस्टर लगाने के सियासी मायने हैं और पोस्टर लगाने वाले के बारे में अभी तक पता नहीं लगा है। और पोस्टर में कालीचरण सराफ की पीएम को लेकर की गई टिप्पणी को मुद्दा बनाया गया और कालीचरण सराफ फिलहाल कोरोना पॉजिटिव है और घर पर आइसोलेट हैं और पोस्टर वॉर पर बीजेपी से कोई प्रतिक्रिया भी अभी तक सामने नहीं आई और सराफ ने भी इस मुद्दे पर कोई बयान नहीं दिया है। और कालीचरण सराफ ने एक दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर एक चुटकुला व्हाट्सएप ऐप पर शेयर किया था और इस चुटकुले के अनुसार मोदी ने जिसे भी गले लगाया उसकी सरकार गिर गई। राहुल गांधी गले मिले तो उनका अध्यक्ष पद चला गया और अब मोदी जी को शी जिनपिंग, इमरान खान, केजरीवाल, उद्धव ठाकरे को भी गले लगाना चाहिए। और कालीचरण सराफ ने उस वक्त कहा था कि उनकी पोती ने गलती से चुटकुला व्हाट्सएप ऐप पर शेयर कर दिया था और बीजेपी विधायक के खिलाफ लगे पोस्टर ने बीजेपी की गुटबाजी को उजागर कर दिया और आगे चलकर सराफ विरोधी पीएम को लेकर शेयर किए चुटकुले को मुद्दा बनाएँगे। और कालीचरण सराफ की गिनती राजधानी जयपुर में बीजेपी के जनाधार वाले नेताओं में होती है और वहीं कालीचरण सराफ सातवीं बार के विधायक हैं और मालवीय नगर सीट से लगातार जीतते रहे हैं। जिले के बैजूपाड़ा क्षेत्र के झुंटाहेड़ा कला गाँव में रविवार को कोविड गाइडलाइन का उल्लंघन कर किसान सम्मान समारोह आयोजित करना भारी पड़ गया और प्रशासन द्वारा महुआ पुलिस थाने में आयोजकों के खिलाफ महामारी अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज करवाई गई है। और मंडावर एसडीएम अमित वर्मा के निर्देश पर बैजूपाड़ा तहसीलदार राकेश मीणा द्वारा दी गई रिपोर्ट के अनुसार कोविड के मामले बढ़ रहे हैं और सरकार द्वारा गाइडलाइन जारी की हुई है और ऐसे में आयोजकों को पाबंद किया गया था और उसके बावजूद बिना अनुमति के समारोह आयोजित किया गया, जिसमें कोरोना गाइडलाइन की पालना नहीं की गई और समारोह में बड़ी तादाद में भीड़ भी जुटाई गई और समारोह में हजारों की तादाद में मौजूद लोगों में से अधिकांश पर मास्क नहीं थे और ना ही दो गज दूरी का पालन किया गया। और इस संबंध में पुलिस ने सांथा निवासी बनवारी लाल मीणा समेत कई अन्य के खिलाफ महामारी एक्ट से उल्लंघन की रिपोर्ट भी दर्ज की है। और इसके अलावा आपको बता दें कि रविवार को आयोजित हुए किसान सम्मेलन में राष्ट्रीय किसान नेता योगेंद्र यादव, तारा सिंह सिद्धू, निशा सिद्धू, कृष्ण जून समेत कई किसान नेताओं ने संबोधित भी किया था। और इस दौरान आयोजित हुए दंगल में धार्मिक रचनाएँ सुनने के लिए आसपास के गांवों से बड़ी तादाद में लोगों की भीड़ जुटी थी, जहां कोविड गाइडलाइन की धज्जियाँ उड़ाई गई थी। और वहीं बैजूपाड़ा तहसीलदार राकेश मीणा ने बताया कि किसान सम्मेलन के लिए अनुमति नहीं ली गई थी और आयोजकों को भीड़ नहीं जुटाने के लिए पाबंद भी किया गया था। इसके बावजूद बड़ी तादाद में लोग पहुंचे। राजस्थान में कोरोना के केस लगातार बढ़ने के बाद सरकार ने सार्वजनिक आयोजनों से लेकर हर तरह की पाबंदी लगाई है और कोरोना के बढ़ते केस और सरकार की तैयारियों को लेकर हेल्थ मिनिस्टर परसादी लाल मीणा ने कहा कि ओमिक्रॉन उतना खतरनाक नहीं है, अगर खतरनाक होता तो अस्पताल भरे होते। और मंत्री ने माना है कि न्यू ईयर सेलिब्रेशन से कोरोना के मामले कुछ हद तक बढ़े हैं और स्वास्थ्य मंत्री ने फिलहाल आठवीं से ऊपर के स्कूल खुलने रखने की पैरवी की है और तीसरी लहर की आशंका पहले से थी और जब से हमने टेस्टिंग बढ़ाई है बीमारी लोगों का और बीमार लोगों का पता लगा है और सरकार किसी चीज़ को छुपाना नहीं चाहती है और हमने टेस्टिंग में तेजी लाने को भी कहा है। और इसी बार तीसरी लहर में मरीज अस्पतालों में काम आ रहे हैं और घर पर ही इलाज के बाद ठीक हो रहे हैं। और वहीं ओमिक्रॉन के केसों में भी भारत सरकार ने हमारी मांग पर कह दिया है कि उन्हें अस्पताल में भर्ती करने की ज़रूरत नहीं है, ना वो उतना खतरनाक है और घर पर रहकर भी ठीक कर सकते हैं। और राजस्थान की हालत बाकी प्रदेशों की तुलना में अच्छी है। वैक्सीनेशन में हम टॉप पर हैं। इकतीस जनवरी तक हम 100% लोगों को सेकेंड डोज भी लगा देंगे और दिसंबर में एक दशमलव इकतीस करोड़ डोज लगी है और इकतीस जनवरी के बाद हम बिना वैक्सीन सब जगह नो एंट्री कर देंगे। और वहीं परसादी लाल मीणा ने आगे कहा है कि स्कूलों में बच्चों को कोरोना हुआ उसके बाद आठवीं तक के स्कूल बंद करने का फैसला किया गया और शिक्षा विभाग से चर्चा करके जहां भी आवश्यकता हो वहां आठवीं तक के स्कूल बंद करने का फैसला किया गया और पंद्रह से अठारह साल तक के बच्चों का हम वैक्सीनेशन भी करा रहे हैं और बाकी स्कूलों को अभी बंद करने की आवश्यकता नहीं है और फिर भी ज़रूरत पड़ी तो सरकार कोई भी फैसला लेने को स्वतंत्र है।